नमस्कार वित्रों कैसे हैं आप सब लोग आशा करता हूँ आप सभी स्वस्था और सानन्द होंगे आप सबों के सुख शांतिय और सम्रितिकी मैं इश्वर से कामना करता हूँ आज शनिवार है सेटरडे और आज दिन होता है स्टॉक अप दवीक का तो इसी क्रम में आज मैं आप लोगों के समख छोपसते तो स्टॉक आप दवीक में सबसे पहले मैं आप से बात कर लेता हूँ दो तीन ऐसे स्टॉक की जिन्होंने इस बीच में बहुत जवरदस्ट परफॉर्मेंस करके दिया है देखिए IDFC फस्ट बैंक जो एक जनवरी या दो जनवरी को मैंने द 68 का हाई लगाया है 68 का और आपको जो यहाँ पर गेन परसेंटेज मिला है लगभग देड़ महीना हुआ है मैंने ये किया दो जनवरी को इसको रिकॉमेंट किया था आपको ये वीडियो नंबर 60 और 61 थे इन्हीं दोनों में से किसी एक में मैंने IDFC फस्ट बैंक का नाम लि किया था और इस स्टॉक को मैंने आप लोगों को 550 के आसपास रिकॉमेंट किया था और वहां से चलते हुए इसने लगभग 620 का लेवेल टच किया और आपको यहाँ पर जो गेन मिलता है सिर्फ 15-20 दिनों में वो मिलता है तकरीबन 15 परसेंट का तो 15 ट्रेडिंग सेसंस मे 15 परसेंट का गेन कैसा लगा आपको आज जो हमारा स्टॉक अफ दवीक है यह है IDFC लिमिटेड कुछ लोग इसको IDFC फर्स्ट बैंक न समझ लें इसलिए मैं बिलकुल क्लियर कर दूँ कि IDFC फर्स्ट बैंक इसी और्गनाजेशन से जुड़ी हुई बैंकिंग संस्था है ज कुछ लोग मेरे रिकॉमेंडेशन से मैं IDFC को रिकॉमेंट करूँ और आप आप जाकर IDFC फर्स्ट बैंक खरीद लें तो घर्वड हो जाएगी Stock of the Week IDFC है न कि IDFC First Bank है IDFC, IDFC Limited भी इसको बोलते हैं तो IDFC Limited के बारे में मैं आज बात करूँगा IDFC First Bank जो है ये एक बैंकिंग और्गनाजेशन है और इसमें IDFC Limited जिसकी मैं आज बात करने वाला हूँ उसका भी 40% stake IDFC First Bank में है IDFC First Bank पिछले कुछ दिनों से जवरदस्ट परफॉर्म कर रहा है दो तीन क्वार्टर पहले तक ये नेगेटिब में था ये लॉस में चल रहा था और उसके बाद ये बहुत बढ़िया रिजर्ट देने लग गया है IDFC First Bank एक ऐसी जवरदस्ट बैंकिंग और्गनाजेशन है जिसके चेर्मेन वैदेनातन सहाब है और वैदेनातन सहाब वही शक्सियत हैं जिनोंने ICICI Bank का पूरा रिटेल का चेन खड़ा किया था और बैंकिंग छेतर के सबसे दिगज नामों में से माने जाते हैं और जीरो स सामने आ रही है और कुछ दिन पहले तो loss में थी लेकिन अभी ये profit में आ गई है आपको विश्वास तो नहीं होगा लेकिन almost everyday average जो है इनका everyday इन्होंने एक ब्रांच खोला है लगबग भारत में भारत के कोने-कोने में अपना पहुंच बना रही है अभी बहुत कम price पर available है लेकिन बहुत से लोगों के मुझसे आप सुनेंगे कि आने वाली HDFC bank है ये stock of the week तो IDFC limited है तो मैं IDFC first bank की बात क्यों कर रहा हूँ IDFC first bank के growth से ही IDFC limited का growth भी बहुत closely जुड़ा हुआ है IDFC first bank जो है इसमें 40% stake IDFC limited का है IDFC limited basically non banking है जबकि IDFC first bank एक banking organization है IDFC limited का 40% stake IDFC first bank में है IDFC limited infrastructure funding में है जबकि IDFC first bank अपना पूरा concentration जो है वो retail banking पर लगा रही है जो retail investors है जो retail खाता धारक है हमारे आपके जैसे उन पर focus करती है और जो infrastructure funding के लिए जो IDFC limited है वो बड़े बड़े projects को fund करती है समझ रहे हैं तो एक समय में IDFC limited का घाटा बहुत जबरदस्थ था लेकिन IDFC first bank के बनने के बाद उन्होंने तैय कि पी वैद्यनातन जी ने की retail banking पर वो focus करेंगे तो इसलिए आप देखेंगे कि IDFC first bank को उन्होंने एक loss making organization से एक profit making organization बना दिया और obvious है जो कि 40% stake इसमें IDFC का भी है तो इस profit का जो beneficiary है लाप जाने वाला है वो IDFC को भी जाने वाला है मैंने पहले आपको portfolio में IDFC first bank को recommend किया था और उसने 70% अभी तक gain दे भी दिया लेकिन आज मैं stock of the week IDFC आपके सामने क्यों लेकर आया हूँ IDFC limited को आपके समख्ष stock of the week बना कर क्यों पेश कर रहा हूँ कारण यह है कि IDFC first bank पिछले डेड़ वहीने में काफी चल चुका है और IDFC ने लगातार underperform किया है जबकि fact क्या है मैं बताता हूँ 11 अगस्ट से 13 अगस्ट 2020 की बात है जादा पुरानी बात थे हैं यह 4-5 वहीने पहले 6 वहीने पहले की बात है 11 अगस्ट से 13 अगस्ट के बीच एक बहुत जवरदस्ट ख़वर आई कि IDFC limited जो एक छोटी organization है जिसका market cap तकरीबन इस समय 8,000 करोड है उस समय और कम था मेरे ख्याल से 6,000 करोड के आस पास था तो यह छोटी company acquire करने वाली है IDFC first bank जो की already एक small cap company लगबग 16-17,000 करोड के market cap वाली company उस समय थी अभी कहीं उससे थोड़ी जादा हो गई है क्योंकि prices कबढ़ गया है तो IDFC limited जो एक छोटी organization है वो अपने से लगबग double या triple size के bank को acquire करने वाली है इसको reverse merger भी बोलते है कि 11 अगस्त से 13 अगस्त के बीच जब ये खबर आई अपडेट को note करिएगा ये सब मैं दिखा रहा हूँ आप देखिए ये जो period है ये है 11 अगस्त से 13 अगस्त का और ये IDFC first bank का chart बने लगाया आपको 28.5 अगस्त कर रहा था और दो दिनों के अंदर 11 से 13 के बीच इसमें कोई बहुत बड़ा movement नहीं हुआ 31 के price पर आ गया इसमें भी एक अच्छी चाल आई और वो चाल थी करीब करीब 10% आप इस date को याद रखिएगा 11 अगस्त से 13 अगस्त ठीक है अब मैं आपको एक दूसरा chart दिखाता हूँ जो IDFC limited का chart है अब जो हमारा stock of the week है IDFC limited या simply IDFC उसका chart मैंने लगा लिया है अब जरूर याद रखिए 11 अगस्त से 13 अगस्त के बीच का movement मैं आपको दिखा रहा हूँ 11 अगस्त को ये trade कर रहा था 21 रूपे के आसपास और 13 अगस्त को देखिए कहा पहुँच गया है 13 अगस्त को पहुँच गया है ये तकरीवन 29 रूपे पर 20 अगस्त को ये पहुँच गय है 30 रूपे पर जबकि आपने IDFC first bank को देखा वो भी 30 के आसपास trade कर रहा था तो इतना जो जबरदस्त movement इसमें आया था 11 अगस्त से 13 अगस्त के बीच उसका reason ये था कि reverse merger की ख़बर market में आ गई थी तो इसलिए IDFC जो एक छोटा organization है वो अपने से बड़े organization IDFC first bank को acquire करने वा IDFC के जो targets हैं वो बदल गए 11 से 13 अगस्त के बीच 50% का movement आया और जबकि IDFC first bank में कितने का movement था IDFC first bank में मैं लिखता हूँ IDFC 50% और IDFC first bank इसमें movement था 10% का तो ये इतना बड़ा अंतर क्यों है इतना बड़ा जो अंतर आपको दिख रहा है वो इस region से दिख रहा है क्योंकि IDFC acquire करने वाली है IDFC first bank को अपने से बड़े organization को acquire करने वाली है अभी करेंटली IDFC की पहले मैं बात करता हूँ IDFC इस समय ट्रेड कर रहा है लगवक 52 रुपीज के आसपास यह आप देख रहे हैं और जबकि IDFC first bank ने अभी कल ही लगवक 68 का level टच कर लिया 68.5 के आसपास गया था यह कौन गया था IDFC first bank शुरुवात में मैंने आप लोगों को बताया था कि IDFC first bank जो है purely banking organization है जबकि IDFC क्या है IDFC first bank 68.5 पर ट्रेड कर रहा है इस समय और जबकि IDFC काफी पीछे चुट गया है 52 के आसपास ट्रेड कर रहा है तो आपने देखा था कि जब price के moment की बात होई थी 11 अगस्ते 13 अगस्ते बीच तो किस तरह IDFC दो बार 20 20% का circuit मार कर लगवद 50% का jump देता है और जबकि IDFC first bank भी उचला लेकिन 10% का jump उसने दिया अभी देखिए IDFC first bank चला गया 68.5 के आसपास लेकिन जिस तरह से IDFC being an infrastructure funding company जिसके पास mutual fund का business भी है जिसके प तो अगर आप compare करें IDFC first bank के current price को 68.5 को IDFC के IDFC limited के current price से यानि की 52 से तो आप देखेंगे कि IDFC इस समय काफी underperform अभी तक करता रहा है IDFC first bank already अपने target के आसपास पहुँच चुका है 68.5 को इसने कली hit कर दिया था अब मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा 70 तक अभी जाएगा उसके कुछ दिन के बाद consolidate करेगा तभी ये उपर जाएगा लेकिन IDFC सिस्तम में 52 उपर है और इसका भी लगबग 68 तक जाना मुझे तय दिखता है तो फिर भी मैं इसका जो एक conservative target है आप लोगों को 65 दे रहा हूँ अगर 52 से 65 को आप देखें तो ये बहुत बड़ा यहाँ पर गेन आपको possible दिखता है मुझे और यह गेन है 25 परसेंट का यानि कि अगर आप 52 रुपीज से इस समय पी इसमें इंट्री करें और 65 तक अगर आपको गेन मिल जाता है तो मुझे लगता है कि 25 परसेंट का गेन आपको यहाँ पर बहुत कम समय में मिल जाएगा IDFC First Bank में जिन लोगों का निवेश है वो 70 तक के लिए ही इसमें अभी अपना position बनाएं देखिए मैं एक certain discipline को follow करने में विश्वास रखता हूँ और जब कोई stock 25-30% चल जाता है तो मैं उससे exit करने की सला देता हूँ और फिर उसको consolidate करने दीजिए फिर देखिए उसके price movement को observe करिए वो नीचे जाता है वही रहता है उसके बाद ही उसमें फिर से re-entry लीजिए यह मेरा अपना discipline है हर आदमी का हर trader का अपना एक style होता है तो मैं 25-30% का gain मिलने के बाद उससे निकल जाता हूँ तो IDFC first bank में already 40 रुपे पर जिन्होंने entry ली होगी मेरे recommendation के बाद उन्होंने अभी एक बहुत बहतरीन gain बना लिया है लगभग 70-75% का मेरा recommendation है कि अभी exit कर सकते हैं हाँ long term के लिए अगर आपने खरीदा है आपका vision अगर 4-5 साल का है या 10 साल का है तो IDFC first bank से बढ़िया bet इस समय है नहीं market में तो आप उसमें बने रहिए कोई दिक्कत नहीं है अभी short term gain के लिए आप IDFC को खरीदिए और 25% का gain यहां पर लीजिए यह बहुत ही conservative target दे रहा हूँ क्योंकि IDFC first bank का target जब 70 है तो IDFC का target कहीं उससे comparable होना चाहिए तो 70 या 75 भी हो सकता है देखिए IDFC के पास अपना business है और infrastructure funding का business तो ही जो बहुत अच्छा नहीं चल रहा है insurance का भी business है mutual fund का भी business है और mutual fund में भी काफी बढ़िया इनका चल रहा है और फिर जब IDFC जब IDFC first bank को acquire कर लेगा तो पूरा bank भी इसी का होगा री rating जो है वो तो बिल्कुल सुनिश्चित है वो तो बिल्कुल clear है कि इसका price क्यों बढ़ेगा IDFC एक बहुत बहतरीन इस समय विकल्प है हमारे सामने तो इसको इसलिए मैं आपको stock of the week के लिए आप लोगों को चुन कर लाया हूँ आप लोगों के लिए मैंने कोई detailed analysis इसमें नहीं किया है कुछ मित्र हैं जो comment section में बहुत ही valuable comments करते हैं तो ऐसे ही कुछ मित्रों ने कभी कभी बहुत constructive सुझाओ भी दिये हैं लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप जिस जिन जिन पहलूँ को जानते हैं या देख रहे हैं या मैं जिन जिन पहलूँ को जानता हूँ और देखता हूँ तो उन सारी चीजों को एक ही छोटे से वीडियो में ला पाना संभव नहीं होता तो इसलिए मुझे च्छमा करेंगे कि कई चीजें मेरे analysis में छूट जाती हैं या मैं जान बूज कर छोड़ देता हूँ उसका reason यही होता है क्योंकि वीडियो को बहुत लंबा नहीं किया जा सकता तो यह था हमारा आज का stock of the week IDFC limited या simply IDFC अगर आप IDFC टाइप करेंगे तो आप सामने IDFC आ जाएगा तो IDFC को या IDFC limited को आप नजर पर बनाये रखिए और अपने radar पर रखिए इसका खुद भी अच्छे से study करिए अपने financial advisor से बात किये भी नहीं इसमें position मत बनाये मैं जो वीडियो बनाता हूँ यह educational purpose से बनाता हूँ यह कोई buying recommendation मैं नहीं देता इसको खुद भी और भी अलग जगों से भी आप अपना research करिए उसके बाद ही इसमें position बनाये आप लोगों से थोड़ी सी बात मैं करना चाहूँगा कुछ pharma stocks की देखिए कोवीड से पहले pharma stocks में बहुत बड़ा भूम आया आप सभी लोग जानते हैं लेकिन कोवीड के बाद जो कुछ pharma stocks हैं कि वो नीचे गिर रहे हैं बजाए इसके कि उन्होंने बहुत जबरदस्त results पोस्ट किये हैं और वो लगातार गिर रहे हैं इनमें मैं तीन नाम लेना चाहूँगा मैं कुछ एक pharma stocks की बात करना चाहूँगा जो बहुत जबरदस्त परफॉर्म कर रहे थे लेकिन इस समय वो अंडर परफॉर्म कर रहे हैं और पहला नाम है IOLCP का IOLCP ने पिछले quarter में भी बहुत जबरदस result पोस्ट किया था इस quarter में भी बढ़िया ही है और दूसरा नाम है गुज थेमिस बायोसिन का तो ये दो ऐसे स्टॉक हैं जो लगातार कमजोरी दिखा रहे हैं IOLCP इस समय घटते घटते कल 601 पर आ गया था और गुज थेमिस बायोसिन भी लगबग 220 के आसपास ट्रेट करने लगा है ये दोनों लगातार कमजोरी दिखा रहे हैं मैं अपने सभी दर्शकों से सभी श्रोताओं से यागरा करूंगा मेरा रिकॉमेंडेशन है कि इन दोनों से एक्जिट कर जाएए क्योंकि ये आगे चलकर और भी बड़ा घाटा आपको दे सकते हैं इनमें टार्गेट सच्छे नहीं है और COVID-19 के बाद जो है फार्मा कंपनियों का जो बूम था वो करिब करिब खत्म हो गया है हाँ स्पेसिफिक कंपनियों में आप बने रह सकते हैं तो उसकी चर्चा में एक दिन करूंगा कि फार्मा के कौन से स्टॉक आने वाले कुछ समय के लिए बहुत बहतरीन आपको परफॉर्म करके दे सकते हैं नगर इन दोनों से निकल जाए और इन दोनों में अगर आपको लॉस बुक भी करना पड़ रहा है तो बुक कर लीजिए आगे आने वाले समय में एक बड़ा लॉस हो जाए आपका लॉस जो है लगातार बढ़ता जाए डबल हो जाए ट्रिपल हो जाए उससे बहतर है कि इन दोनों स्टॉक से आप बहार निकल आईए मैंने आप लोगों को कुछ दिन पहले एक अपनी घटना भी बताई थी कि कैपलीन पॉइंट लैब में मैंने समय पर मैं चुकि एक सही समय पर एक्जिट नहीं कर पाया इसलिए मुझे एक बड़ा लॉस लेना पड़ा लगवग पचास हजार का लॉस लेना पड़ा लेकिन मुझे उससे कोई इतना दुख नहीं है क्योंकि अगर मैं उस समय लगवग मेरा प्राइस जो था 595 के आसपास था और मुझे 500 के आसपास आकर उससे एक्जिट लेना पड़ा और फिर आप देखिए कि उसके नीचे भी हो चला गया लगवग 440 के आसपास अगर मैं 500 पे एक्जिट नहीं करता तो मेरा जो लॉस है वो और भी कहीं बहुत बड़ा हो जाता तो मेरे इस लॉस से आप लोग भी सीखिए और IOLCP और कुछ थेमिस बायोसीन से निकल जाएए टाइटन बायोटेक की भी पहले मैंने चर्चा की है और टाइटन बायोटेक इस समय बूम जरूर दिखा रहा है लगवग 120 पर आप लोगों को लेने को कहा था वहां से लगवग 215 चला गया है इन फैक इस बार भी इसने आउटस्टेंडिंग रिजर्ट पोस्ट किया है पर मुझे इस बात की आशंका है कि ये इस लेवल को सस्टेन नहीं कर पाएगा ये नीचे गिर जाएगा तो टाइटन बायोटेक से भी आप लोग एक्जिट ले लीजिए बहुत सारे सोर्से से डाटा कलेक्ट करके उनको रिसर्च करके अनलाइज करके आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ तभी वो आपके लिए इतने बड़े-बड़े गेंस देते हैं तो आप लोगों से एक छोटी सी प्रात्ना है, छोटी सी अपेक्चा कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अच्छा लगा हो तो शेर करेंगे अपके मितर जनो, परिवार जनो के साथ इसको लायक करेंगे और बिल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन्स फ्यूचर में मिलते रहें मिलता हूँ आप लोगों से एक ऐसे ही जवरतस्त वीडियो में कल फिर से अपना खयाल रखिए स्वस्त रहें और खुश रहें बहुत बहुत धन्यवाद जैश्री राम